विदी आयोग ने समान नागरिक सहिता को लेकर आम लोगों और धार्मिक राजनीतिक संगठनों के विचार मांगे इसे बीच प्रधानमंति नरिंद मोधी निक के उनिफॉर्म सिविल पोर्ट को लेकर दिये गए बयान के बाद देश भर में राजनीति गर्मा गई है विपक्ष पियमोधी और उनकी सरकार पर लगातार हमला बोल रहा है इस कड़ी में कॉंग्रेस की यूपीय सहियोगी पार्टी डियमके ने सवाल उठाते हुए कहा है कि पहले हिंदूओं पर लागू हो समान नागरिक सहिता बता दें कि डियमके ने कहा है कि सभी जातियों के लोगों को मंदिरों में प्रास्ना करने के अनुमती होनी चाहिए साथ ही यह भी कहा है कि अनुसूचित जाती और जन जाती सही देश के प्रतेख व्यक्ति को देश के किसी भी मंदिर में पूजा करने की अनुमती होनी चाहिए दि-मक के के टी-एस एलंगोवन ने कहा है कि हम यू-सी-सी यानि कि समान नागरिक सहीता इसलिए नहीं चाहते हैं क्योंकि सम्विधान ने हर धर्म को सुरक्षा दी है बता रहे हैं कि अलग अलग पार्टियों के अलग अलग नेताओं ने अलग अलग तरह से प्रणमंति नरिद मोदी के इस बयान को भेरा है और इसके साथ ही यूनिफॉर्म सिविल कोड का विरोध किया है कॉंग्रेस के महासचीव केसी वेनी गोपाल ने एक बयान में कहा है कि पियम मोदी को पहले देश में गरीबी महंगाई और बेरजगारी के बारे में जवाब देना चाहिए वह मरी पुर मुद्दे पर कभी नहीं बोलते हैं पूरे राज जल रहा है वह सिर्फ इन सभी मुद्दे को लेकर ध्यान भठका रहे हैं वहीं AIMIM के प्रमुख आसदुदीनो वैसी ने पियम मोदी पर नैसाना साथते हुए कहा है कि भारत के प्रधान मंतरी भारत की विवित्ता और इसके बहुलवाद को एक समस्या मानते हैं इसलिए वह ऐसी बाते कह रहे हैं कि आप UCC के नाम पर देश के बहुलवाद और वित्ता को छीन लेंगे वह UCC की बात करते हैं तो वह हिंदू नागरिक सहिता की बात कर रहे हैं मैं उन्हें चुनोती देता हूँ कि क्या वे हिंदू अभिभाजित परिवार को खत्म कर सकते हैं जाईए और पंजाब के सिखों को UCC के बारे में बताईए देखिये वहाँ क्या प्रतिक्रिया होती है बता दे कि PM मोदी ने मंगलवार को भोपाल की एक रैली को संभोषित करते हुए कहा तक कि UCC पर विपक्षी दल लोगों को भड़का रहे हैं एक ही घर में दो कानून कैसे हो सकते हैं सुप्रीम कोर्ट भी बार-बार कह चुका है कि UCC लाओ लेकिन विपक्षी दल्व वोट बैंक के लिए इसका विरोध कर रहे हैं UCC का जिक्र समविधान में भी किया गया है आपको बता दे कि समान नागरिक सहिता का मतलब सब के लिए एक कानून से है इसके तहट सभी धार्मिक समुगायों पर विवा, तलाक, विरासत, गोद लेने की परमपरा और रखरखाव जैसे मसले पर एक जैसा कानून पूरे देश भर में लागू होगा देश में सभी नागरिकों के लिए एक समान आपर इंधिक सहिता तो है याने कि अगर आप किसी परकार का अपराध खरते हैं तो आपको देश में एक ही परकार से सजा मिलेगी लेकिन समान नागरी कानून नहीं है इसी को लेकर प्रणमंत्री के बयान पर अब विपक्ष इसे बहुत ही तेज हमला बता रहा है और इसके साथ ही लगातार विरोज जारी है देश और दुनिया के तमाम अन्ने खबरों के लिए भी जुड़े रही आप हमारे साथ ताकि मिलता रहे आपको हर एक खबर की अपडेट आप देखते रही है इस पेन नाइट यूज